हेलो फ्रेंज वेकम बैक टी माई चानल ओल रिजन चा दोस्तों कैसे हैं आज मैं आपको बहुत ही बड़ी टोनर बताने वाले हूं आपके लिए टोनर बेस्ट होने वाला है इसलिए वीडियो को लाश्ट टक देखी आज जो हम टोनर बनाएंगे जिस चीज से टोनर बनाएं गैस पर पैन चड़ा देते हैं उसमें मैं अधा गिलास पानी डालेंगे बहुत जदा नहीं बना रही हूं क्योंकि यह वन विक्त अराम से चल जाएगा पानी को बॉयल करेंगे बॉयल हो जाने के बाद दूसमें हम डाल लेंगे तुलसी कपता थोड़ा सा उसको उसके बाद है इसमें कुछ चीज़ें मिलाएंगे इसमें मिलाएंगे हम गुलाब जल गुलाब जल भी हमारे स्कीन के लिए कितना फायदे मन होता है तो सब जानते हैं तो बस इसमें हम दो से तीन चमच गुलाब जल दालनेंगे उसके बाद इसमें हम डालेंगे गिलिसरी ग्लेसरीन से स्किन भी मॉस्चुराइज रहेगी बस यह तीन चीज़े हमें डालनी है तोसी कपत्ता गुलाब जल और ग्लेसरीन इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे फ्रेंट जो घर की चीज़े होती है ना वहां मेरे स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है लंबे टाइम तक इसको स्वश्थ बनाया रगती हैं और जो बाहर की चीज़े होती है ना बाहर के प्रोडक्ट होते हैं वह में इसको भूल जल्दी खराब कर देते जिनके फेस पे मुहासे हैं या दाग धब्बे हैं वो सब धीर धरे ठीक हो जाएगा यह टोनल जिनके फेस पे रिंकल्स है जुरिया आ गई है इसकी धीली हो गई है उसे भी धीरे धीरे कम कर देगा सबसे पहले आपको अपना फेस अच्छे से धो लेना है उसके बाद ही यह टोनल अपलाई करना है यह टोनल आपके फेस पेन बहुत अच्छा रिजल्ट देने वाला है इसको बना लीजिए वन विक तक डेली इसको यूज करिए एकदम आपकी स्कीन चमकदार हो जाएगी बहुत ही सुपर सॉप्ट साइनी हो जाएगी सारे दाग दब्बे खतम हो देखिए एक ही बार से स्कीन कितनी ग्लो कर रही है क्योंकि इसमें गुलाब जर तुलसी पत्ता और जो ग्लिसी नहां स्कीन के लिए बहुत ही फायदेमंद है तो आप इसे जरूर एक बाबना के ट्राइक करेगा और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और जरूर कर दीजिएगा कंजोसी मत करेगा लाइक करने में तो आप अपने के वीडियो अच्छी लगी हो तो बाबाई